हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद। आज आपके सामने एक बहुत अच्छा क्वेश्चन लेकर आया हूं जो कि एसएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से, चाहे वो प्री हो चाहे वो मेंस हो, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उस क्वेश्चन को आज हम अलग अलग अप्रोच से एक बार करके देखेंगे। तो ये क्वेश्चन है हमारे सामने height and distance का। क्वेश्चन है, a tree breaks due to heavy storm and its upper end touch the ground at an angle of 30 degree. This touch down point is 20 meter away from the bottom of the tree. Find the original height of the tree. हमें इस ट्री की ओरिजिनल हाइट बतानी है। क्वेश्चन है, तूफान की वजह से एक पेड़ ऊपर से टूट जाता है और उसका शीर्ष जमीन से 30 डिग्री का उन्नयन कोण बना रहा है तथा पेड़ का शीर्ष उसके आधार से 20 मीटर दूरी पर जाकर स्पर्श करता है, तो पेड़ की वास्तविक ऊंचाई ज्ञात कीजिए। आइए करते हैं इस क्वेश्चन को। आज को एक डिफरेंट डिफरेंट अप्रोचेस से करेंगे। सपोज करते हैं कि ये ट्री है, ये हमने बना दिया ट्री, और आंधी चली इधर से और ट्री यहां से ब्रेक हो गया और ट्री ऐसे गिर गया। इसके जो अपर एंड है इस तरह से यहां पर गिर गया। ये 90 डिग्री है, ये जो अपर एंड इसका गिरा है ये 30 डिग्री का एंगल बना रहा है बेस के साथ। अब बात करते हैं आगे क्या लिखा है कि जो इसका अपर एंड है वो इसके बॉटम से 20 मीटर दूरी पर जाकर गिरा है। आपको इस पेड़ की हाइट बतानी है। पेड़ की हाइट है ये पूरी, यहां से लेकर यहां तक जो हाइट है ये पेड़ की हाइट है। अब गाइज जब ये पेड़ ऐसे गिर गया और मुझे पेड़ की हाइट बतानी है तो पेड़ की हाइट होगी ये प्लस ये। तो मुझे अब इस ट्रायंगल में ये साइड और ये साइड निकालनी है, दोनों को फिर हम ऐड कर देंगे। अब height and distance अगर आपने थोड़ा बहुत भी पढ़ा है तो आपको पता होगा 30 डिग्री में 30 डिग्री की फिगर बेसिक फिगर होती है 30 डिग्री की वन रूट थ्री टू। ये 30 डिग्री की एक बेसिक फिगर यहाँ पर होती है। बात करते हैं इसमें आगे। आप जरा एक चीज देखो, यहाँ पर एक लिखा है और ये दो है। ये चीज हमें ये बताता है कि अगर 30 डिग्री के केस में परपेंडिकुलर एक है तो हाइपोटेनस दो होगा, मतलब ट्वाइस होगा। और अगर ये एक है, ये रूट तीन है, ये चीज हमें ये बताती है कि अगर 30 डिग्री केस में ये वन होगा तो ये रूट तीन होगा।
यानी कि अगर मुझे इससे इस पर जाना हो तो रूट तीन की मल्टीप्लाई करके जाना होगा, अगर मुझे इससे इस पर जाना हो तो तो दो की मल्टीप्लाई करके जाना होगा। और अगर हम बात करें इसके अपोजिट, अगर मुझे इससे इस पर आना हो तो मुझे अगर हाइपोटेनस दिया हुआ है, मुझे परपेंडिकुलर चाहिए हो तो मुझे दो से भाग करना होगा, तब परपेंडिकुलर आएगा। और अगर मुझे रूट थ्री से इस पे जाना हो तो रूट तीन से एक पर जाने के लिए मुझे रूट तीन से डिवाइड करना होगा। देखते हैं जरा, मेरे पास ये बीस दिया हुआ है, अगर मुझे यहाँ से यहाँ जाना हो तो मुझे रूट तीन का डिवाइड करना पड़ेगा, तो ये बीस है तो ये बीस बटे रूट तीन यहाँ पर हो जाएगा, क्योंकि रूट तीन का डिवाइड कर रहे हैं as shown in this basic figure. अगर ये एक है तो ये दो होगा, और अगर ये बीस बटे रूट तीन है तो ये चालीस बटे रूट तीन होगा, यानी कि डबल होगा। अब मुझे पेड़ की हाइट यहाँ पर बतानी है तो पेड़ की हाइट होगी दिस प्लस दिस, तो ये हो जाएगी बीस बटे रूट तीन प्लस चालीस बटे रूट तीन। इसको हम ऐड कर देते हैं साठ बटे रूट तीन, ये पेड़ की हाइट आ गई। लेकिन आपको पता है कि स्क्वायर रूट में जो वैल्यू होती है वो अपॉन में नहीं रहनी चाहिए, तो हम इसका रैशनलाइज कर देते हैं, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी रूट थ्री मीटर। ये हमारे इस पेड़ की हाइट यहाँ पर आ गई। लेकिन इस तरह से क्वेश्चन को करते हैं कौन? बच्चे करते हैं ऐसे, जिनके बेसिक्स कमज़ोर होते हैं। खैर बहुत अच्छे बेसिक्स वाले भी ऐसे ही करते हैं, लेकिन अब ये क्वेश्चन ने ऐसे तो कर ही लिया है, हम इसका एक बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट तरीका, बहुत अच्छा स्मार्ट वे इसका बताते हैं इसको कैसे करना है। क्वेश्चन आई होप आपको समझ में आ गया होगा। चलिए देखते हैं इसका स्मार्ट वे हम कैसे करेंगे। इसको एक बार और करते हैं। इस मेथड को हम बोलते हैं ऑफिसर स्टाइल। इस मेथड को हम बोलते हैं ऑफिसर स्टाइल। ऑफिसर स्टाइल में इसको हम करेंगे तो जरा देखते हैं। पहले मैं यहाँ पर बेसिक फिगर बना देता हूँ, वन रूट थ्री टू। ये बेसिक फिगर्स हैं, ये आपको याद रखनी होती हैं। वैसे तो ये ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल की हेल्प से बनी हुई हैं। अब हमारा क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन है, एक ट्री है, आंधी आने की वजह से ट्री यहाँ से टूट गया और ट्री ऐसे यहाँ पर गिर गया। और ये ट्री का जो अपर पार्ट है जमीन के साथ 30 डिग्री का एंगल बना रहा है और ये अपर पार्ट यहाँ से 20 मीटर दूरी पर जाकर जमीन को टच कर रहा है। आपको पेड़ की हाइट बतानी है, तो पेड़ की हाइट है होगी ये प्लस ये। अभी हमने किया इसको, ठीक है, लेकिन हम एक स्मार्ट वे से ऐसे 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 इसको करते हैं। जरा ध्यान दीजिएगा क्योंकि एसएससी में टाइमिंग मैनेजमेंट, टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप मैथमेटिक्स नहीं, आप मेन टाइम मैनेजमेंट सीखते हैं। तो चलिए देखते हैं इसको। अगर मैं इस फिगर को इससे कंपेयर करूं तो अगर इसमें ये डिस्टेंस 20 मीटर है तो पेड़ की हाइट दिस प्लस दिस होगी। अगर मैं इसको इससे कंपेयर करूं तो अगर यहां से यहां तक का डिस्टेंस रूट तीन है, रूट तीन है, तो पेड़ की ऊंचाई एक प्लस दो तीन है। दोबारा ध्यान दीजिएगा, अगर यहां से यहां तक का डिस्टेंस रूट तीन है तो देखिए गाइज पेड़ की ऊंचाई वन प्लस टू तीन है। मतलब यहां से यहां तक का डिस्टेंस रूट तीन है तो पेड़ की ऊंचाई तीन है। मतलब रूट तीन में मैं कितने की मल्टीप्लाई करूं कि पेड़ की हाइट आ जाए तीन बनाने के लिए? ऑब्वियसली रूट तीन की। अगर मैं रूट तीन में रूट तीन के मल्टीप्लाई कर दूंगा तो तीन आ जाएगा, जो कि पेड़ की हाइट है। तो यहां से हमें ये बात पता चली। तो अगर, क्योंकि दोनों फिगर सेम हैं, तो अगर मुझे यहाँ पे पेड़ की हाइट चाहिए हो तो बस सिंपल बात, इस डिस्टेंस में रूट तीन की मल्टीप्लाई कर दूंगा और आंसर आपके सामने होगा। तो गाइज ये क्वेश्चन मैंने जो किया अभी दो मेथड से किया। एक बार पहले हम इसको पूरा किया और फिर हमने इसको ऑफिसर स्टाइल में किया। गाइज आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। और देखिए यहाँ पे ये रूट तीन है, पेड़ की ऊंचाई तीन है, तो रूट तीन का और तीन का रिलेशन हमने देखा कि भाई अगर इस रूट तीन में मैं रूट तीन की मल्टीप्लाई कर दूं तो पेड़ की हाइट आ जाएगी। और यही हमने इसमें भी किया कि अगर मैं 20 में रूट तीन की मल्टीप्लाई कर दूं तो पेड़ की हाइट आ जाएगी, जो कि आपके सामने है। आई होप आपको ये तरीका, ये ट्रिक समझ में आई होगी। और इसी तरह से हम इन छोटी छोटी ट्रिक्स के साथ बार बार आपके सामने आते रहेंगे। मिलते हैं फिर अपनी नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, नमस्कार, जय हिंद।